फ्रेंड्स, आपके सामने अभी एक रिसेंटली आईपीओ दो दिन पहले आया हुआ था, ओला इलेक्ट्रिक मोबिलिटी लिमिटेड। जी हाँ, अगर ओला इलेक्ट्रिक मोबिलिटी की बात करेंगे तो मेरे मित्र बहुत ही सरप्राइज़ कर दिया जैसे ही ये लिस्ट हुआ। एक्चुअली मैं इसकी जो ग्रे मार्केट प्रीमियम था, जिस दिन लिस्ट होना था तीन परसेंट निगेटिव चल रहा था। उसके बाद जब इसकी लिस्टिंग स्टार्ट हुई तो 10 बजे चार परसेंट के ऊपर खुला और उसके बाद में ट्वेंटी परसेंट का अपर सर्किट पड़ा। फिर उसके बाद से फिर के फिर से सोमवार वाले दिन भी इसके अंदर अपर सर्किट 20 दिन का देख, बीस परसेंट का देखने को मिला। ओवरऑल केवल दो ट्रेडिंग सेशन में ही इसने चवालीस परसेंट का रिटर्न इन्वेस्टर की पॉकेट में डाल दिया। जिन्होंने रिस्क लिया उनको रिवॉर्ड मिला, जिन्होंने नहीं लिया वो बैकफुट पर होंगे या सोच रहे होंगे कि क्या कर रहे हैं क्या ना करें। मेरा सिर्फ आपसे इतना कहने का मतलब है कि अगर आप, आपने आईपीओ नहीं लगाया था बिकॉज ऑफ द फंडामेंटल्स, कोई दिक्कत की बात नहीं है, सिर्फ ओला ही नहीं है मार्केट में, यहाँ तो बहुत सारे शेयर हैं लिस्ट होंगे। आप अगले अपॉर्चुनिटी देखिए। जिन लोगों को मिल चुका है वो बहुत ही ज़्यादा कॉशियस होकर के चलें, क्योंकि कभी भी ये शेयर बैकफुट पर नज़र आ सकता है। तो इसके लिए ना लालच करें, ना ही आपको लालच करना है और ना ही अगर आपको मिला है तो इसके लिए घमंड भी ना करें। सिंपल सी बात है कि यहाँ पर क्या है कि मार्केट को ना प्राइस पसंद आ रहा है, मार्केट को शेयर का प्राइस पसंद आ गया और यही रीज़न है, यही रीज़न है कि बम्पर रिटर्न इन्वेस्टर्स को डिलीवर होते हुए देखने को मिल रहा है। दो ट्रेडिंग सेशन की वजह से इसका मार्केट कैप देखो चालीस हज़ार दो सौ चालीस हज़ार दो सौ छत्तीस करोड़ के पास पहुंच गया। करंट प्राइस एक सौ नौ का है, छिहत्तर के लो से हाई देखो एक सौ नौ का लगाया और return on capital employed negative में है, तो बहुत ही ज़्यादा संभल के चलें। और बस ये तो नहीं कहूँगा कि प्रॉफिट बुक करें या ना करें, क्योंकि इसका डिसीजन आपके ऊपर छोड़ता हूँ, क्योंकि अगर आपको पैसे की ज़रूरत है या नहीं है तो ये आप देखिएगा कि आपको पैसे की ज़रूरत रियली में है कि नहीं, क्योंकि अल्टीमेटली आपने जब इसका डिस्काउंट ही होना था, आपको ये पता भी था कि ओला नीचे खुलेगा, उसके बाद भी आपने लगाया, इसका मतलब है पूरे चौदह हज़ार रुपये या जो दो लाख वाली लॉट होती है एस एन आई कैटेगरी में या एन आई आई कैटेगरी में या एच एन आई कैटेगरी में, तो रिस्क तो आपने लिया ही था। इसके पीयर कंपेटिटर जो हैं Eicher motor, T V S motor, Hero MotoCorp, Ola electric का तो चूँकि रिजल्ट ही निगेटिव में है तो इसकी वजह से कुछ बनता ही नहीं है। और ऊर्जा ग्लोबल भी बम्पर रिटर्न बना के दे रहा है। फंडामेंटल्स फिलहाल हमारे पास कुछ खास यहाँ पर देखने को नहीं है। केवल एक चीज़ आपको मैं दिखा सकता हूँ कि प्रमोटर की होल्डिंग छत्तीस परसेंट है, एफ I S की सात परसेंट, डी I S की छः परसेंट, पब्लिक की बयालीस परसेंट। जी हाँ, अब इस पब्लिक में कौन कौन है तो यहाँ पर देखिए आप, S V F Lee Ostrich D L L C है, इंटरनेट फंड है, बहुत सारे अल्फा वेव है, मैट्रिक्स पार्टनर हैं, ह्युंडई मोटर लिमिटेड कंपनी है, वी साइंसेस है and MacRitchie investment P T E limited है। तो देखिए अल्टीमेटली आपको ये यहाँ पर कुछ चीज़ें सीखनी चाहिए, जैसे कि किसी को शेयर पसंद नहीं था पर मार्केट को शेयर का प्राइस पसंद आ गया और शेयर देखो ऊपर चलने पड़ा। अल्टीमेटली चीज़ें फंडामेंटल्स के हिसाब से कभी-कभी आप ऐसे देखोगे शेयर मार्केट के अंदर ना कभी फंडामेंटल्स चलेगा ना ही टेक्निकल चलेगा, बस मार्केट को अगर जो चीज़ पसंद आ गई मार्केट उसको ऊपर लेके जाएगा। तो ओला के रे ओला के केस में यही चीज़ आपको देखने को मिल रही है। बस इसीलिए बोलते हैं कि भाव ही भगवान है, समझ रहे हैं ना आप, भाव ही भगवान है।
तो बस इसी के साथ विदा लेंगे और जैसे इसके रिजल्ट आएंगे तो आगे देखने को मिलेगा। थोड़ा सा कॉशियस होके चलें ऐसे शेयरों में, ठीक है। अगर पैसा बन रहा है तो मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशन, और जिसने आईपीओ नहीं लगाया था तो उसको भी डरने की ज़रूरत नहीं है और ना ही उसको अफसोस मनाने की ज़रूरत है। ओला के बाद भी बहुत सारी कंपनियां लिस्ट होने के लिए आएंगी, जैसे अभी खुल गई है इस समय सरस्वती साड़ीज़, ठीक है। और ब्रेन बीस का तो अभी मैं चूँकि वीडियो रात को रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो आज की रात को आपको ब्रेन बीस का भी सिस्टम देखने को मिलेगा, ज़रूर रिव्यू थोड़ा बहुत कर दूंगा। चलिए यहीं से विदा लेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। मेरे मित्र दस हज़ार सब्सक्राइबर की तरफ एक टारगेट है। मेरा मानना है कि आप अपने फ्रेंड सर्किल में भी चैनल को शेयर कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर सकते हो। एडिटिंग पे मैं ज़्यादा फोकस नहीं करता, क्योंकि अल्टीमेटली अगर वीडियो में कंटेंट में दम होगा तो वीडियो चलेगा आगे, और बाकी एडिटिंग में अगर दम होगा तो सिंपल सी बात है, मैं एडिटिंग पे ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ और कंटेंट पे कम। मेरा मानना है मैं कंटेंट पे जितना टाइम मैं एडिटिंग में लगाऊंगा उतना टाइम मैं एक्चुअली कंटेंट को एक्सप्लोर करने में लगा देता हूँ, वो मेरे लिए ज़्यादा बेनिफिशियल है। चलिए यहीं से विदा लेंगे। डेटा डेज भी यहाँ पर केवल बारह दिन के, यानी कि कैश का कलेक्शन बहुत अच्छा हो जाता है इनके पास, तो कैश फ्लो इनके पास अच्छा रहने वाला है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। हर हर महादेव, अयप्पा शरणम, हरि शरणम। बहुत बहुत धन्यवाद।